नमस्कार में भारकिष्री बिसिंद्यूस के बिजनेस समाचा में आप सभी का स्वागत है खबरों की और पट्डे से पहले आईए डालते एक नसर आज की हिट लाइन्स पर चार का निर्यात और प्रतिशत कम रहने की आशका क्रिसिल रेटिंग्स की रिपोर्ट में जता अग्यानुमान जेस्टे एटी की 31 पीटी अधिसुचित 14,000 कर मामले लंपे अभोगा त्वरित निप्टान देश का विदेश्य मुद्रा भंडार आज सितंबर को समाप्त सब्ताह में 4.99 अरब डॉलर खटकर 593.90 अरब डॉलर रहा भातिया रिजर्वा बैंक ने इस चुकरवार को यह जार कारीती है पिशले सब्ता देश का कुल भंडार 4.04 अरब डॉलर बढ़कर 589.99 अरब डॉलर रहा था अक्टुमबे 2021 में देश का विदेश्य मुद्रा भंडार 645 अरब अमेरिकी डॉलर के सरवकालिक उच्चे तमस्दर पर पहुँच गया था रिजर्वा बैंक के सब्ता एक आगड़ो के अनुसार 8 सितमबर को समाप्त सब्ता में विदेश्य मुद्रा भंडार का एहम हिस्सा विदेश्य मुद्रा आस्तिया 4.26 अरब डॉलर खटकर 526.43 अरब डॉलर रह गी विद्धमंत्राले ने वस्तु एवं सेवा कर अपिलिया नाधिकरन जेस्टी 80 की एक्तिस्पेट अधिसुचित की हैं ये प्रेट सबीर राज्चों और केंडर शाहसित प्रदेशों में स्तापित की चाहेंगे इस कदम से कर्मांगों के 14,000 से अधिक मामलों के त्वरित न मामलों की पोच से दबे हुए है और उनकी पास जेस्टी मामलों सिंद्री पटिक लिए कोई विशेश पीट नहीं है अधिसुचना की अनुसार गुजरा तथा केंडर शाहसित प्रदेशों दाध्राव बंदगर हविली और दमन वद्दिव में जेस्टी 80 की दो पीट जिम बंगाल सिक्किम तथा अंदमान वन निकुबार द्वेश समूहा तामिल लडू पुद्दू चेरी में कुल मिलाकर दो जेस्टी 80 पीट होगी जबकि केरल तथा लक्षा दिप में एक पीट होगी बारत का निर्यात इस साल अगस्त में 6.6 प्रतिशत घटकर 34.48 अरब अमेरिकी डॉलर रहा शुक्रवार को जारी सरकारी आकड़ से यह जानकारी मिली है पिछले साल इसे माह में यह 37.02 अरब डॉलर था आकड़ो के मताबिक आयाद भी 5.23 प्रतिशत खटकर 58.24 अरब डॉलर हो गया यह अगस्त दोहजार बाइस में 61.88 अरब डॉलर रहा था अगस में देश का व्यापार खटा 24.16 अरब डॉलर रहा चालू वित्वर्ष 2023 और 24 में अप्रेल अगस के दोरान निर्याद 11.9 प्रतिशत खटकर 172.95 अरब डॉलर और आयाद 12 प्रतिशत खटकर 211.83 अरब डॉलर रहा श्रेलंका से आपुरती बढ़ने की वज़ा से चा चाय उद्वर्ष के निर्याद में सालना आधार पर आठ प्रतिशत की गिरावट आने की आशिंका है एक रिपोर्ट में यह अनुमान जदाया गया है क्रिसल रिटिंग्स के रिपोर्ट के मुताबिक वितवर्ष 2023 और 24 में चाय उद्वर्ष की परिचानल लाप्रत्ता की पिछले साल की तुन्ना में एक प्रतिशत घटकर 5 प्रतिशत रह जानी का अनुमान है चाय की पैदावर कम होने से ऐसा होने की आशनका है हाला कि पुंजी गद वे नगन्य होनी और कम रुद्धी से इस उद्वर्ष का कर्च धाचास स्तीर बने रहने की उम्मिद है रेटिंग एजेंसी ने कहा कि चाय उत्यों का निर्याद आकार घटने से इसका सालाना राजस्व आट प्रतिशत तक घट सकता है क्रिसेल रेटिंग्स के निदेशक नितिम करसल ने कहा कि कुल बिकरी में 82 प्रतिशत हिस्सिदारी रखने वाली घरे लुमांग इस साल भी 110 करोड किलो के साथ स्तीर रहने की उम्मिद है हिंदुजा समो की प्रमुक कंपनी अशोक लिलैंड उत्तर प्रतिश में 1000 करोड रुपे के हिंदिवेश से बस बनानी का कारखा न बनाएगी इस कारखारी में परियावरन अनुकुल परिवान व्यवस्ता पर विश्यस दोर होगा वाने शिक वहान बनाने की कंपनी ने कहा कि उत्तर प्रदेश में अपने पहले वी निर्मान संयत्र के लिए कंपनी ने राज़िस सरकार के साथ समझोता ग्यापन पर हरस्ताक्षर किये हैं कंपेनी लखनों की पास बस वी निर्मांग के लिए एकी कुरूज संग्यत्र स्तापिट करेगी और इसमें 1000 करोड रुपे तक निवेश करेगी खबरे समावति करने से पहले आईए डालते एक नसर आज की हेटलाइन्स पर मिजनिस समाशार में फिला लिता हैं ताजा खबरों के लिए देखते रिए बेसेन न्यूज नमस्कार